सबसे पहले आप लोग देखो स्कूर्ड और को मैंने फसाया किस तरीके से ध्यान से देखो इसी तरीके से फसा कर रखना स्कूर्ड और को और बस स्कूर्ड और को खीचिना घर के से बिल्कम बैक टो माई चैनल टेक्नाज बाइक व्लॉग मेरा नाम है आज मैं आप लोगों को बता हूँगा जो बाइक का साइड स्टैंड होताए उसकी स्प्रिंग कैसे लगाना कूmostこれは कि स्प्रिंग कि मेरे पास कमेंट को किसे और इस में यह रहाव है तो इसम विडियो सूप पर को कैसे निका रहाई साइड स्ठैन की स्प्रिंग को CPT कैसे निजिए दोंगा काना है szn में यह स्प्रिंग को कैसे निकाना बाधे यह को किसे yelled इसम्स प्रोंग पोड़ने लीके साइडोड दिया यह स्परिंग बेटाएंणा में लगाएगी से ब handlerake जो यह से ईजक मैं दोड़े गाले लिए सत्व सबहरों संहुत कर द shorten कि को ग्लास एस देखाना यहां पर और साइडी स्टेन्ट को ऊपर लाना है कुछ इस तरीखे से नीचिक के तरफ रखो कि स्प्रिंग नहीं बैठेगी साइडीस्टन को उपर लेकर जाना और स्कलोडोर को फ़साना कुछ इस तरीके से यहय। प्स पास से दिखाता ह compares आप लोगों को देखो यहां पर हमने और यहां पर इसकोड़ार किस तरीके से फसा है वो देख लो यह अब इसकोड़ार को सिर्फ खीचना है यह यह देखो यह बैड़ गई सेकेंड में नहीं लगा मैंने आप लोगों बताया था बैड जाएगी बहुत जल्दी बैड़ती बैड़ गई स्प्रिंग बिल्कुल आसानी में आपका कंपा ऴॉस यह देखो बैट गई यह बेड़ वदी देखोंसे अलोगों के लिए उस fan sip कि स्प्रिंग को निकल गई कुझे अब इसे निकाला कैसे जो कमेंट से आया था कि साइड स्टेंड की स्प्रिंग को निकालें कैसे तो निकालने का बिल्कुल आसान सा तरीका है देखो इसको डर को कहां पर मैंने फसाया इस जगे पर बस इसे ऊपर की तरफ उठा देंगे यह निकल गई है बिलकुल आसानी से निकल भी गई बिलकुल आसानी से लग भी जाएगी यह दो कुरू साइडा iki स्प्रिंग की स्प्रिंग लगाना ही, जो मेरे पास Caroline लगाना यह था साइड श्था है यह वह एधार है में यह प्लास लेंग और दुगा देना तो देखा आप लोगों ने कितनी आसानी से is इस अनिकल भी गई और लग भी गय तो बार इसलिए मैंने आप को दिखाया निकाल के और लगा के बिल्कुल आसान है स्प्रिंग को लगाना बस तोड़ा ट्रिक और थोड़ा दिमाग लगता है अराम से बढ़ जाती लग जाती है तो चलो ये वीडियो करते हैं एंड वीडियो कैसी रही आप लोग मुझे कमेंट करके जरूर बताना अभी झाल कर्ण जाती है